Hello everyone, welcome to Bio Stuff. जैसा कि आप सबको पता है कि ये हमारा Animal Kingdom का uh, दूसरा वाला लेक्चर है। पहले वाले लेक्चर में हमने बेस ऑफ क्लासिफिकेशन के बारे में बात की और एक ही लेक्चर में मैंने पूरे बेस ऑफ क्लासिफिकेशन को ख़त्म किया था। इससे पहले आप Porifera को पढ़ना शुरू करोगे या बाकी सारे फाइलम्स को पढ़ना शुरू करोगे, मेक श्योर कि आपने बेस ऑफ क्लासिफिकेशन वाला लेक्चर देखा हुआ है, because बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम रिपीट करने जा रहे हैं जब हम इन फाइलम्स को पढ़ेंगे। एक बात, और दूसरी बात आपको पता होना चाहिए कि हमारा मेन फोकस जो है यहाँ पे NEET के लिए रहता है और 11th उसका साथ उसके साथ ऑब्वियसली क्लियर हो जाएगा आपका। तो हमारा मेन फोकस रहेगा जो आपका एनसीईआरटी है उसमें कोई भी बात, कोई भी इमेज, कोई भी कॉन्सेप्ट छूटना नहीं चाहिए। तो चलिए फिर हम आज की क्लास में शुरू करते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं हम आज की क्लास में Phylum Porifera को। ठीक है, so without wasting time let's get started. So phylum phylum Porifera जो है, आ, इनका जो दूसरा नाम है इनको हम स्पॉन्ज भी कहते हैं, और ये जो एनिमल्स होते हैं इनको हम पोर बियरिंग एनिमल्स भी कहते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी के ऊपर बहुत सारे पोर्स होते हैं। So they are also called as pore bearing animals. और मैं अभी आपको Porifera की स्ट्रक्चर भी दिखाऊंगा जहां पे आपको पता चलेगा कि इसकी बॉडी पे कितने सारे पोर्स होते हैं। नेक्स्ट चीज अबाउट हैबिटेट ये है कि ये जो पोरीफेराज होते हैं ये एक्वेटिक होते हैं, सब के सब एनिमल्स जो है पानी में रहते हैं। बट एक बात पे आपने फोकस करना है, जनरली मैरीन होते हैं। ठीक है, फिर एक्वेटिक पानी जो है इसमें हमें बहुत सारी किस्में मिलती है, मैरीन वाटर होता है, फ्रेश वाटर होता है और ब्रैकिश वाटर होता है। तो मैरीन वाटर का मतलब होता है वो पानी जिसमें सॉल्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, जैसे आपके ओशंस में होती है। और फ्रेश वाटर आपको पता ही है आपके रिवर्स में या आपके जो वेल्स, ट्यूब वेल्स और ये आपके पाउंड्स वगैरह होता है उनमें फ्रेश वाटर होता है और हम फ्रेश वाटर पीते भी हैं। तो ज़्यादातर जनरली मैरीन होता है, मतलब ज़्यादातर जो पोरीफेराज होते हैं वो मैरीन वाटर में होते हैं, और कुछ पोरीफेराज ऐसे होते हैं, पोरीफेराज की स्पेशीज ऐसे होते हैं जो फ्रेश वाटर में रहते हैं। जैसे कि हमारे पास एग्जाम के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, that is Spongilla. Spongilla जो है ये मैरीन वाटर में नहीं रहते, ये रहते हैं फ्रेश वाटर में, इसीलिए इनको कॉमनली हम कहते हैं बेटा fresh water sponge. Fresh water sponge, remember this, very very important. और यहाँ पे एक और बात मैं मेंशन करूंगा कि एग्जाम में आता है which of the following is exclusively marine. In list आपको दिया जाएगा एनिमल्स का और बताया जाएगा कि आप बताइए इनमें से सारे एनिमल्स uh, जो है कंप्लीटली मैरीन होने चाहिए, इनमें से कौन सा कौन सा फाइलम ऐसा है जिसमें सारे के सारे एनिमल्स मैरीन में होते हैं। यहाँ पे वो एक्सक्लूसिवली मैरीन वाला कॉन्सेप्ट नहीं आएगा because ये जनरली मैरीन होते हैं, कुछ इसमें फ्रेश वाटर में रहते हैं।
उसके बाद फिर से वही बात आ गई जो हमने क्लासिफिकेशन, बेस ऑफ क्लासिफिकेशन में पढ़ा हुआ है, दैट ये जो पॉरीफेरास होते हैं ये मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं। फिर से है मोस्टली एसिमेट्रिकल, क्योंकि जब आप हायर कॉन्सेप्ट्स को देखोगे तो वहां पे आपको कुछ पॉरीफेरास ऐसे भी मिलेंगे जिनमें रेडियल सिमेट्री प्रेजेंट होगी, बट जनरली जब हम देखते हैं पॉरीफेरास को ये एसिमेट्रिकल होते हैं। और एसिमेट्रिकल के बारे में मैंने बेस ऑफ क्लासिफिकेशन में आपको बताया हुआ है कि एसिमेट्री का मतलब होता है कि जब हम किसी एनिमल को किसी भी प्लान से डिवाइड करने की कोशिश करें, अगर, अगर हम एनिमल को लॉन्गिट्यूडनली डिवाइड कर रहे हैं फिर भी हमें दो इक्वल हिस्से नहीं मिल रहे हैं, इक्विटोरियली डिवाइड कर रहे हैं फिर भी हमें दो इक्वल हिस्से नहीं मिल रहे हैं, डायगोनली डिवाइड कर रहे हैं फिर भी हमें दो इक्वल हिस्से नहीं मिल रहे हैं। यानी जब हम किसी एनिमल को किसी भी प्लान से डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं और हमें दो इक्वल हिस्से नहीं मिल रहे हैं, उस टाइप ऑफ सिमेट्री को हम कहते हैं एसिमेट्रिकल। और उन टाइप ऑफ एनिमल्स को कहते हैं कि हम इनमें एसिमेट्रिकल सिमेट्री है, तो इनमें कोई सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, they are asymmetrical. When there is no symmetry we mean, uh, by, by that we mean कि ये एसिमेट्रिकल है। और for, for more details you can go to the first video and see the base of classification. So आपने याद रखना है यहाँ पे कि जो पॉरीफेरास होते हैं ये मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं। मैं मोस्टली टर्म पे आप लोगों को फोकस करना है। फिर अगर हम देखें ये मल्टी सेल्यूलर होते हैं, क्योंकि एनिमल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि एनिमल्स सब के सब, कोई भी ऐसा एनिमल आप नहीं देखोगे, सारे एनिमल्स जो होते हैं वो मल्टी सेल्यूलर होते हैं। तो ये भी मल्टी सेल्यूलर होते हैं और इनमें सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी इनमें टिश्यूज नहीं होते हैं, लूज एग्रीगेशन ऑफ सेल्स होता है, ठीक है, वो टिश्यूज नहीं बना पाते हैं। फिर से वही बात आ गई, बेस ऑफ क्लासिफिकेशन में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पे बस आपको याद रखना है NEET के लिए कि पॉरीफेरास में सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो aquatic habitat, marine generally, mostly asymmetrical with cellular level of organization. Let's see the next one. Now, the next one is very very important. ये जो पॉरीफेरास होते हैं इनमें एक, एक स्पेशल टाइप ऑफ सिस्टम होता है जिसको हम कनाल सिस्टम कहते हैं, ठीक है। इसके लिए हम एक और वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं, we can call it as water canal system, ठीक है। ये दो नाम हम इसके लिए लगा सकते हैं क्योंकि बाद में आपको एक जगह आएगा वाटर वेस्कुलर सिस्टम। सो ये वाटर वेस्कुलर सिस्टम नहीं है, वाटर कैनाल सिस्टम होता है। चलिए इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो ये जो पॉरीफेरास होते हैं, अगर मैं यहाँ से एक पॉरीफेरा को बना लूं, let's draw Porifera to understand this. अगर हम एक पॉरीफेरा को यहाँ से बना लें, इस पॉरीफेरा की बॉडी पे, इसका एक सेक्शनल डायग्राम मैं आपको दिखा रहा हूँ बेटा, इस पॉरीफेरा की बॉडी पे बहुत सारे पोर्स होते हैं, बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट पोर्स होते हैं। इस पॉरीफेरा की बॉडी पे बहुत ही माइन्यूट पोर्स होते हैं। लीजिए हमने बना दिए, ये इसकी बॉडी के ऊपर पोर्स हैं, ठीक है, these minute pores इस साइड भी और इस साइड भी, ये चारों तरफ होते हैं। मैं इसका आपको टू डायमेंशनल डायग्राम दिखा रहा हूँ, आपको थ्री डायमेंशनल डायग्राम भी अभी दिखाएंगे। तो इसमें ये माइन्यूट माइन्यूट पोर्स होते हैं, ठीक है, माइन्यूट पोर्स होते हैं। इन माइन्यूट पोर्स को हम ऑस्टिया कहते हैं। ये जो माइन्यूट पोर्स इसकी बॉडी में होते हैं जिनके थ्रू पानी अंदर जाता है, through, through them, through these minute pores पानी और फूड जो है वो इसकी बॉडी के अंदर चला जाता है। तो इन माइन्यूट पोर्स को हम नाम देते हैं ऑस्टिया।
ठीक है, और ये न्यूमरस होते हैं, बहुत सारे होते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से पानी, फूड वगैरह जब अंदर गया तो वो पहुँच जाता है इस सेंट्रल कैविटी में। यहाँ पे इस सेंट्रल कैविटी में, इस सेंट्रल, अ, कैविटी को हम नाम देते हैं स्पॉन्जोसील, इसको हम नाम देते हैं स्पॉन्जोसील, ठीक है, याद रखना, इसको हम, इस सेंट्रल कैविटी को हम नाम देते हैं स्पॉन्जोसील, अंडरस्टैंड। सो ये पानी फूड बाहर से आया और ये इसकी इस सेंट्रल कैविटी में पहुँचा और उस सेंट्रल कैविटी को हम नाम देते हैं स्पॉन्जोसील। और फिर इसके बाद ये पानी बाहर आ जाता है, इसके ऊपर एक पोर होता है, जनरली एक होता है बट कुछ में दो हो सकते हैं। और ये जो ऊपर से ये पानी बाहर आ रहा है, ये आ रहा है इस पोर के थ्रू बाहर, इसको हम ऑस्क्यूलम कहते हैं, इसको हम ऑस्क्यूलम कहते हैं। तो इसमें आपको एक फ्लो डायग्राम मैं बना के दूँगा कि ऐसे है कि वाटर जो बाहर होता है, वाटर फ्रॉम आउटसाइड, ऐसे हम बता सकते हैं, बाहर जो पानी है वाटर फ्रॉम आउटसाइड, वो इंटर होता है बेटा थ्रू ऑस्टिया, आपने देख लिया, क्लियर होना चाहिए, ऑस्टिया के थ्रू अंदर जाता है, यहाँ से आपने देख लिया ऑस्टिया के थ्रू अंदर जाता है, और फिर कहाँ पहुँच जाता है, वो पहुँच जाता है into spongocoel. And what is spongocoel? Spongocoel क्या है? Spongocoel is the central cavity. ये इसमें बीच में एक कैविटी है, एक सेंट्रल कैविटी है, और फिर यहाँ पे ये पानी जो है ये बाहर आ जाता है, वाटर, ठीक है, वाटर जो होता है it comes out, it comes out through the pore which is called as osculum, ठीक है, it's called as osculum. ये फ्लो डायग्राम आप याद रख लो, NEET के लिए आपको काम आएगी। So what we discussed here that sponge के पास एक वाटर ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक सिस्टम होता है जिसको हम वाटर कैनाल सिस्टम कहते हैं। वाटर इंटर होता है through these minute pores which are called as ostias, और फिर ये सेंट्रल कैविटी में पहुँच जाता है जिसको हम स्पॉन्जोसील कहते हैं, और फिर बाहर आ जाता है एक पोर के थ्रू, उसको हम ऑस्क्यूलम कहते हैं। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात बेटा है आपके लिए ये कि ये जो, ये जो आपके पास ये वाटर कैनाल सिस्टम है ये किसमें हेल्प करता है? ये फूड गैदरिंग में हेल्प करता है आपको, ठीक है, ये फूड गैदरिंग में हेल्प करता है, फूड गैदरिंग में हेल्प करता है, ठीक है, ये रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में हेल्प करता है, ये रिमूवल ऑफ वेस्ट में हेल्प करता है, यानी ये आपको रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, अ, एक्सक्रीशन में हेल्प करता है और फूड गैदरिंग में भी हेल्प करता है। तो ये हो गया इसका water canal system. Let's see the next one. आप यहाँ भी देख सकते हो, फिर से यही डायग्राम हमने बनाया हुआ है बेटा। इसमें आप क्या देख पाते हो, फिर से इसमें ये पोर्स बने हुए हैं, ठीक है, you can see it, इसमें ये पोर्स बने हुए हैं यहाँ से, इन पोर्स को हम ऑस्टिया कहते हैं, ठीक है, इनको हम ऑस्टिया कहते हैं। यही डायग्राम मैं आपको दिखा रहा था अभी। इन पोर्स को हम ऑस्टियाज कहते हैं। इन ऑस्टियाज के थ्रू पानी जाता है, फूड जाता है अंदर, ठीक है, इन ऑस्टियाज के थ्रू पानी और फूड जाता है इसकी बॉडी में और फिर पहुँच जाता है इस सेंट्रल कैविटी में जिसको हम क्या कहते हैं, स्पॉन्जोसील, और फिर पानी यहाँ बाहर से आ जाता है, इसको हम कहते हैं ऑस्क्यूलम। यही मैं आपको समझा रहा था। अब नेक्स्ट बात, <coughs> और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, और NEET में बहुत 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 बार पूछा गया है इसके बारे में। ये जो पोरीफेराज होते हैं बेटा, अगर हम फिर से एक पोरीफेरा यहाँ से बना दें, बड़ा इंपॉर्टेंटली, ये जो पोरीफेराज होते हैं या, आ, बेटा, इनके अंदर स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती है, इनके अंदर स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती है। जैसे यहाँ से लेयर बना दूँगी मैं इन स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स की, इनके अंदर ये देख रहे हो स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती है। और कहाँ पे होती है ये special type of cells? Spongocoel को लाइन कर रही है। आपको पता है ना सेंट्रल कैविटी का नाम क्या है? स्पॉन्जोसील। अभी मैंने आपको बताया, इस स्पॉन्जोसील को एक साइड से भी और दूसरे साइड से भी, आप देख पा रहे हो ना डायग्राम में, एक साइड से भी और दूसरे साइड से भी। तो ये अगर इसकी सेंट्रल कैविटी है जिसका नाम है स्पॉन्जोसील, ठीक है, इस स्पॉन्जोसील को यहां से भी और यहां से भी लाइनिंग होती है स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स की। अगर मैं स्पेशल टाइप ऑफ सेल बना दूं बेटा एक बड़ी सी, ठीक है, स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स की, इस स्पेशल टाइप ऑफ सेल को हम कॉलर सेल कहते हैं, ठीक है, इस स्पेशल टाइप ऑफ सेल को हम कॉलर सेल कहते हैं, या इसको हम काइनोसाइट कहते हैं, या इसको हम एक और नाम देंगे फ्लैजिलेटेड सेल, ठीक है, these are also called as flagellated cells, ठीक है। तो क्या कहने हैं कि देखो, एक तो ये जो, अ, स्पॉन्जोसील होता है मोस्ट इंपॉर्टेंटली, इस स्पॉन्जोसील को लाइन करके होती है, आप देख सकते हो ना, यहां से भी लाइनिंग है, यहां से भी लाइनिंग है। किन सेल्स की? The special type of cells which are called as choanocytes. Okay, some, someone, some, some others call it, uh, coenocytes, no problem, the pronunciation does not matter here most importantly, and it's called as, also we can call them coral cells, and they are, why they are the special cells, very importantly, because they are only present in poriferas, only in poriferas, that's why they are special. ये पोरीफेरास में प्रेजेंट होती है, ठीक है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। असल में अगर आप लॉजिक को समझोगे, असल में आप लॉजिक को समझोगे, देखो यहाँ पे आपको अभी मैंने बता दिया बेटा, अभी मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे इसको पोर्स होते हैं, ठीक है, जैसे हम थोड़ा सा लॉजिक को समझे कि इनका काम क्या होगा, सॉरी आपको, ओके चलो चलो यहाँ से रिमूव नहीं हो रहा है, ओके, यहाँ पे आपने देखा कि these are the pores, okay, इनको हम ऑस्टिया कहते हैं, ठीक है। इस ऑस्टिया के थ्रू पानी भी जाता है, फूड भी जाता है, वो फूड जैसे यहाँ पहुंच गया, ठीक है, ये काइनोसाइट्स उस फूड को खा जाती है, ठीक है, एक काम बता रहा हूँ उसको, यानी ये डाइजेशन में भी हेल्प कर देती है किसी तरीके से ये कोनोसाइट्स, ठीक है। और इनका जो ये फ्लैजला होता है ये इस वाटर को बीट करता है, ठीक है, जो इसके अंदर ऑस्टिया के थ्रू वाटर आ गया, इसको ऐसे ऐसे बीट करता है, और फिर फाइनली, अ, ये वाटर जो है इसमें जो फूड था वो इनने खा लिया, बाकी का जो पानी है along with the waste materials बाहर आ जाता है ऑस्क्यूलम के थ्रू। तो आपने क्या याद रखना है कि पोरीफेराज में स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती है, काइनोसाइट्स या कॉलर सेल्स या फ्लैजिलेट सेल्स, जो एक तो स्पॉन्जोसील को लाइन करती हैं, दोनों चीजों को याद रखना है, एक तो स्पॉन्जोसील को लाइन करती है और दूसरा कैनल्स को लाइन करती है। कैनल्स का मतलब क्या हुआ, इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखें हम। कैनल्स का मतलब हुआ कि ये अगर Porifera की बॉडी है और ये इसका बाहर से पोर है, उस पोर को फिर एक कैनल होती है जिसके थ्रू पानी अंदर जाता है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए, प्रीवियसली मैंने आपको क्या बताया, ये जो वाटर कैनल सिस्टम होता है ये तो बेसिक है। हालाँकि Porifera में ये, ये जो, ये जो type of water canal system आपने पढ़ा, इसको हम कहते हैं Ascon type of water canal system, ठीक है। ये सबसे सिंपलेस्ट टाइप है, लिकोसोलिनिया में होता है। और इसके अलावा इसमें Sycon type of water canal system भी होता है, इसमें Leucon type of water canal system भी होता है, बट वो भी आपके सिलेबस में नहीं है तो उनको हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या आपको क्या बता रहा हूँ, एक तो ये कोनोसाइट जो होती है ये स्पॉन्जोसील को तो लाइन करती ही है, और जो कैनल्स होती है और जो वाटर कैनल सिस्टम में जो कैनल्स होती हैं उन कैनल्स को भी लाइन करती हैं ये स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स जिनको हम कोनोसाइट्स कहते हैं। I hope you understand this. Let's see now if you can see this diagram. यहाँ पे आप बहुत सारी चीजें देख पाओगे बेटा। नंबर वन आप देख सकते हो यहाँ पे <clears throat> ये इसकी थ्री डी डायग्राम है, तो आपको यहाँ पे पूरी डायग्राम दिखाई दे रही है। ये इसका ऑस्क्यूलम हो गया ऊपर से, ठीक है, ये इसकी बॉडी के ऊपर ये पोर्स हो गए, जैसे मैं रेड रेड से बना रहा हूँ ना, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, ये इसकी बॉडी के ऊपर पोर्स है जिनको हम ऑस्टियाज कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे इसने थोड़ा सा जूम इन फिर यहाँ पे करके दिया है, तो यहाँ पे ये स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती है जिनको हम कोनोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप बड़ी करके देख सकते हो ये कोनोसाइट्स ये है, ठीक है। इसने इसको कट करके थोड़ा सा बड़ा सेक्शन दिखाया है यहाँ पे, तो ये कोनोसाइट्स है जो लाइन कर रही है, ये इस कोनोसाइट का फ्लैजला है, ठीक है। और ये एक पोर को बड़ा करके दिखाया है, this is the ostia, और ये उस ऑस्टिया का कैनॉल है, और इस कैनॉल के अंदर भी ये, अ, जो है कोनोसाइट्स हो सकती हैं, ठीक है जी। तो ये आपका नेक्स्ट वाला हो गया। उसके अलावा फिर अगर आप देखोगे इनमें डाइजेशन जो होती है वो होती है इंट्रासेल्यूलर। अब इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन का क्या मतलब है, देखो बेटा, अगर ये हमारे पास एक सेल है, ठीक है, थोड़ा नीचे बना देते हैं, अगर हमारे पास ये एक सेल है और ये दूसरी सेल है, ठीक है, और यहाँ पे कोई फूड पार्ट में फूड है, यहाँ पे कोई फूड का पीस है, एक सेल क्या काम करती है, देखो, अ, एक, अ, कुछ ऑर्गेनिज्म में कैसा होता है कि वो एंजाइम्स बाहर प्रोड्यूस करते हैं, जैसे इस सेल ने एंजाइम्स को बाहर फेंका, ठीक है, एंजाइम्स को बाहर फेंका और वो एंजाइम्स जाके इस फूड को बाहर डाइजेस्ट कर रहे हैं। मेरी बात पे कंसंट्रेट करो। इस वाले केस में क्या हुआ, जो, जो डाइजेशन थी, डाइजेशन थी वो हुई outside the cell, outside, outside the cell. इस वाले केस में डाइजेशन जो हुई वो आउटसाइड the cell हुई, इस फूड की डाइजेशन सेल से बाहर हुई और फिर इसने इसको एब्जॉर्ब किया। इस वाले केस में क्या होता है, इस फूड को ही अंदर लिया जाता है, ठीक है, ये जो फूड पार्टिकल होता है इसको ही अंदर लिया जाता है और फिर बॉडी के अंदर इस पे एंजाइम्स डाले जाते हैं और इसको डाइजेस्ट किया जाता है। तो इस वाले केस में क्या हुआ बेटा, इस वाले केस में हुआ डाइजेशन जो है डाइजेशन जो है वो हुई इनसाइड the cell, cell के अंदर, इनसाइड the cell. यहाँ पे डाइजेशन इस केस में इनसाइड the cell हुई। और जब डाइजेशन होती है आउटसाइड the cell, जब डाइजेशन, जिस केस में डाइजेशन होती है आउटसाइड the cell, वहां पे हम यूज करते हैं कि इनमें हुई extra cellular digestion, extra cellular digestion. और जहां पे डाइजेशन होती है इनसाइड the cell, digestion होती है इनसाइड the cell, cell के अंदर डाइजेशन होती है, तो वहां पे हम यूज करते हैं इंट्रा, इंट्रा याद रखना, इंट्रा सेल्यूलर डाइजेशन, ठीक है, यहां पे होगी इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन। हालांकि कंफ्यूजन से बचना, इस एक्स्ट्रा सेल्यूलर डाइजेशन के लिए हम यूज करते हैं इंटर भी, इंटरसेल्यूलर डाइजेशन भी, इंटरसेल्यूलर डाइजेशन भी। तो इसमें घबराना आपको नहीं है, ये इंटरसेल्यूलर जो है इसका मतलब हुआ सेल के बाहर डाइजेशन हुई, और इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन का मतलब हुआ when digestion takes place inside the cell. अब हम इस कॉन्सेप्ट को जब हमने समझ लिया तो हम वापस आएंगे और ये याद रखेंगे कि पोरीफेराज में होती है इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन, जिसका मतलब हुआ कि इनमें डाइजेशन जो होती है it takes place inside the cells, inside the cells. इनमें जो डाइजेशन होती है वो सेल्स के अंदर होती है बेटा, ठीक है जी। I hope you understand this. और इस कॉन्सेप्ट को याद रखना है क्योंकि अब मैं बार-बार आने वाले लेक्चर्स में नहीं बताऊंगा इंट्रासेलुलर किसको कहते हैं, एक्स्ट्रासेलुलर किसको कहते हैं, इंटरसेलुलर किसको कहते हैं। Just focus it, focus on it. और यहाँ पे इस पे फोकस करना, इंटर का आपने गड़बड़ नहीं कर देनी है कि इंटर शायद इनसाइड the cell होता है, इंटर हो गया आउटसाइड the cell. फिर है स्केलेटन, क्योंकि इसमें हड्डियां वड्डियां तो नहीं होती, इसमें छोटे छोटे कांटे जैसे होते हैं जिनको हम स्पाइक्यूल्स कहते हैं, या जाली जैसी होती है टफ जिसको हम स्पॉन्जन फाइबर कहते हैं। तो अगर मैं आपको स्पाइक्यूल्स दिखा दूं, आ जाओ यहाँ पे आ जाओ, देख लो स्पाइक्यूल्स। चलो इसको हम रब करते हैं थोड़ी देर के लिए, बाकी सारी चीजों को स्पाइक्यूल्स को देखते हैं, थोड़ा सा जूम इन करते हैं इसको और स्पाइक्यूल्स देखने के लिए, ठीक है, स्पाइक्यूल्स देखने के लिए थोड़ा हम जूम, जूम इसको करते हैं डायग्राम को, और आप देख सकते हो बेटा, आप देख सकते हो बेटा, ये जो, ये जो स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स हैं इसके ऊपर, I hope आप देख पा रहे हो, है ना, अर्तुगरुल गाजी की तरह ना, उसके झंडे की तरह। ये देखो, ये जो स्पाइक्यूल्स हैं, दीज, ये जो स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स हैं इसके ऊपर, these are called as spicules, these are called as spicules. ये इसकी बॉडी के ऊपर स्पाइक्यूल्स हैं और ये स्केलेटन का काम करती हैं, ठीक है, ये स्केलेटन का काम करती हैं। ये स्पाइक्यूल्स बने हो सकते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के, ये स्पाइक्यूल्स बने हो सकते हैं सिलिका के, ठीक है, वो हमने नहीं देखना है। और इसी, अ, कंपोजिशन ऑफ स्पाइक्यूल्स के बेस पे इनकी क्लासिफिकेशन बाद में आपको पढ़ाई जाएगी हायर क्लासेस में। तो इनकी बॉडी के, ए, जो होती है वो इनका skeleton is made up of spicules और स्पॉन्जन फाइबर, वो एक टफ किस्म की एक जाली जैसी होती है जिसको हम स्पॉन्जन फाइबर कहते हैं। नेक्स्ट थिंग is कि ये बाइसेक्सुअल होते हैं या ये हर्मोफ्रोडाइट्स होते हैं। कौन? पोरीफेरास। इसका क्या मतलब हुआ बाइसेक्सुअल और हर्मोफ्रोडाइट? Let's understand this. देखो एनिमल्स हमारे पास या तो, रुको इस वाले को हम रब करते हैं, एनिमल्स या तो हमारे पास बेटा होंगे यूनिसेक्चुअल, यूनिसेक्चुअल या तो होंगे बाइसेक्चुअल, ठीक है। पहले मैं कॉन्सेप्ट समझाऊँगा। यूनिसेक्चुअल का मतलब इसमें मेल ऑर्गेनिज्म अलग है, यानी मेल ऑर्गेनिज्म अलग है, मेल्स अलग हैं और फीमेल ऑर्गेनिज्म अलग है। ये जो है ना, ये साइंस में बना रहा हूं, ये हम रिप्रेजेंट करते हैं इनको मेल्स और फीमेल्स को। फीमेल ऑर्गेनिज्म अलग है, मेल्स अलग, फीमेल अलग, ठीक है। इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होगा, इसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होगा, इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होगा, इसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होगा, ठीक है। ये मेल गैमीट्स प्रोड्यूस करेगा और ये female gametes, obviously female gametes produce करेगा। तो जिन इंडिविजुअल्स में मेल्स अलग हैं और फीमेल्स अलग हैं, उनके लिए हम टर्म यूज करते हैं यूनिसेक्चुअल, ठीक है। और जिन ऑर्गेनिज्म्स में एक ही ऑर्गेनिज्म जो है, एक ही ऑर्गेनिज्म जो है उसमें मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है, यानी एक ही इंडिविजुअल में मेल गैमीट बनाने की कैपेसिटी भी है और फीमेल बनाने की भी कैपेसिटी है, यानी यहाँ पे मेल भी प्रेजेंट है और इसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है। मतलब इसमें कैपेबिलिटी है, ये मेल गैमीट भी बना सकता है और ये फीमेल गैमीट भी बना सकता है। इन टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं बाइसेक्चुअल। यूनिसेक्चुअल जैसे हम हैं, मेल अलग हैं, फीमेल अलग हैं। बाइसेक्चुअल एक ही ऑर्गेनिज्म में, अर्थवॉर्म हमारे पास है, एक ही ऑर्गेनिज्म है, उसमें मेल और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी हैं, और इनके लिए हम टर्म यूज करते हैं, और एक टर्म इसके लिए हम यूज करते हैं which is called as hermaphrodite. इसके लिए हम और एक टर्म यूज करते हैं हर्माफ्रोडाइट, ठीक है। और इनके लिए हम और टर्म्स भी हैं, मोनोशियस, डायोशियस, वो जब नेक्स्ट, अ, क्लास में जब हमारे पास टर्म आएगी मोनोशियस, डायोशियस, तब मैं बताऊँगा, ताकि हमें रिवाइज वहाँ पे भी हो जाए, तब ताकि मैं आपको तब भी ये स्लाइड बना के दे दूँ। यहाँ पे आपने क्या याद रखना है फिर, ये जो Porifera's होते हैं ये बाइसेक्चुअल होते हैं या ये हर्माफ्रोडाइट हो सकते हैं। बाइसेक्चुअल का मतलब कि इनमें एक ही इंडिविजुअल में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी प्रेजेंट है। इसके अलावा ये फ्रेगमेंटेशन के थ्रू भी जो है, अ, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी एसेक्चुअली भी रिप्रोड्यूस करते हैं। फ्रेगमेंटेशन का मतलब हुआ कि अगर कोई Porifera हमारे पास है, अगर कोई Porifera हमारे पास है, उसका अगर कोई पार्ट कट गया, उसका अगर कोई पार्ट कट गया, वो कटा हुआ पार्ट जो है नए Porifera में ग्रो हो सकता है। तो ये रिप्रोड्यूस करते हैं एसेक्चुअली भी और सेक्चुअली भी। उसके बाद नेक्स्ट टर्म जो हमारे पास है it is कि इनमें फर्टिलाइजेशन जो होती है वो इंटरनल होती है। फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होती है। What we mean by that कि फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, let's see, it's very very simple. अगर male gamete, for example sperm, not in this case, चलो स्पर्म हम नहीं लिखते हैं, ये गड़बड़ हो जाएगा। अगर मेल गैमीट, ठीक है, मेल गैमीट और फीमेल गैमीट और फीमेल गैमीट, और मेल्स ने जो गैमीट प्रोड्यूस किया और फीमेल्स ने जो गैमीट प्रोड्यूस किया, अगर मेल गैमीट और फीमेल गैमीट फ्यूज कर रहे हैं, अगर मेल गैमीट और फीमेल गैमीट्स फ्यूज कर रहे हैं इनसाइड the body, body के अंदर फ्यूज कर रहे हैं, अगर बॉडी के अंदर फ्यूज कर रहे हैं मेल गैमीट और फीमेल गैमीट, उस टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन को हम कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। मगर अगर ये मेल गैमीट और फीमेल गैमीट फ्यूज करते हैं but outside the body, body के बाहर, आउट पानी में, ठीक है, आउटसाइड द बॉडी, उस टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन को बेटा हम कहेंगे external fertilisation, external fertilisation. Concept को याद रखना, ये बात बाद में भी हमें काम आएगा। जब मेल और फीमेल गैमीट्स बॉडी के बाहर फ्यूज करते हैं तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, और जब मेल और फीमेल गैमीट्स बॉडी के अंदर फ्यूज करते हैं तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन। फिर से याद क्या रखना है, इनमें होती है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, जिसका मतलब हुआ कि गैमीट्स जो होते हैं वो फ्यूज होते हैं इनसाइड, इनसाइड the body, वो बॉडी के अंदर फ्यूज हो जाते हैं, इसलिए हमने कहा इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन है। तो आखिरी का कॉन्सेप्ट हो गया डेवलपमेंट, ठीक है। डेवलपमेंट में बेटा क्या याद रखना है, देखो इनमें आपको क्या दिखेगा कि कुछ एनिमल्स ऐसे हैं, ठीक है, उनमें पहले लार्वा बनता है, लार्वा फॉर्म होता है जो कि एडल्ट से डिफरेंट होता है, और फिर इस लार्वा से बनता है एडल्ट, और ये लार्वा और एडल्ट एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। तो सिंपल सी बात आपको याद रखनी है कि जिन एनिमल्स में लार्वा फॉर्म प्रेजेंट होता है, जिन एनिमल्स में लार्वा फॉर्म प्रेजेंट होता है, यानी पहले जब रिप्रोडक्शन हो गया पहले लार्वा बना, लार्वा के बाद एडल्ट बना, यानी लार्वा फॉर्म प्रेजेंट है, तो उनको हम कहेंगे कि इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, ठीक है। और जिन एनिमल्स में, जिन एनिमल्स में लार्वा फॉर्म नहीं होता है, जिन एनिमल्स में लार्वा फॉर्म एब्सेंट होता है, जिनमें लार्वा फॉर्म एब्सेंट होता है, लार्वा फॉर्म, लार्वा जो होता है वो नहीं होता, एब्सेंट होता है, उस टाइप ऑफ डेवलपमेंट को हम कहते हैं डायरेक्ट डेवलपमेंट, जैसे ह्यूमंस में होता है, लार्वा नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या याद रखना है कि इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, जिसका मतलब लार्वा स्टेज प्रेजेंट है, और जो ये लार्वा होता है ये मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट होता है, डिफरेंट होता है एडल्ट से।
ठीक है जी, चलिए इससे पहले हम एग्जाम्पल्स को देखते हैं, जल्दी जल्दी से रिवीजन मारते हैं। जल्दी जल्दी से हम Porifera पढ़ रहे हैं, एक्वेटिक हैं, जनरली मैरीन है और क्योंकि कुछ इसमें फ्रेश वाटर में रहते हैं, एसिमेट्रिकल है, इनमें सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इनमें एक स्पेसिफिक सिस्टम होता है जिसको हम वाटर कनाल सिस्टम कहते हैं, जिसमें पानी फूड ऑस्टिया के थ्रू अंदर चला जाता है और पहुँच जाता है इस सेंट्रल कैविटी में जिसको हम स्पॉन्जोसील कहते हैं, और फिर बाहर निकलता है ऑस्क्यूलम के थ्रू। ठीक है, उसके, उसके अलावा हाँ, और हमने देखा कि ये हेल्प करता है फूड गैदरिंग में, water canal system, respiratory exchange में और रिमूवल ऑफ वेस्ट्स में भी। और फिर हमने देखा कि ये जो Porifera होते हैं इनमें एक स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती हैं जिनको हम काइनोसाइट्स कहते हैं, जो स्पॉन्जोसील को भी लाइन करते हैं और कैनल्स को भी लाइन करते हैं। इनको हम कॉलर सेल्स भी कह सकते हैं और फ्लैजिलेटेड सेल्स भी कह सकते हैं। फिर हमने देखा इनमें डाइजेशन इंट्रासेल्यूलर होती है, जिसका मतलब कि डाइजेशन जो होती है वो सेल्स के अंदर होती है। स्केलेटन में इनमें स्पाइक्यूल्स होते हैं, स्पंजन फाइबर होता है। रिप्रोडक्शन में आपको याद रखना है कि ये बाइसेक्सुअल होते हैं, मतलब एक ही ऑर्गेनिज्म में मेल और फीमेल ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। ये एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं थ्रू फ्रेगमेंटेशन और सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होती है, गैमीट्स बॉडी के अंदर फ्यूज हो जाते हैं और डेवलपमेंट इनमें इनडायरेक्ट होती है because इनमें लार्वा स्टेज प्रेजेंट होता है। लार्वा की बात आई तो इनमें दो किस्म के लार्वाज होते हैं, एक को हम कहते हैं एम्फीब्लास्टुला, जैसे ये एक लार्वा इसका है, और दूसरे को हम कहते हैं पैरेन्काइम्यूला, ये इसका दूसरा लार्वा है। हालाँकि आपको लार्वाज के नाम बिल्कुल भी याद नहीं रखने NEET के लिए। अब एग्जाम्पल जो हैं वो है साइकन। साइकन को हम क्राउन स्पॉन्ज भी कहते हैं और इसको हम साइफा भी कहते हैं। तो ये रहा आपका साइकन का डायग्राम, ठीक है। बट आप जो है, अ, मैंने शायद मिस कर दिया है, एनसीईआरटी की डायग्राम देख लो, अपनी बुक पे देख लो, जो डायग्राम्स दी हुई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो this is साइकन, ठीक है, and this is our first example that you got to remember, Sycon और साइफा, ये Porifera की एग्जांपल है। नेक्स्ट is Spongilla, और we can call it as fresh water sponge, very very important for NEET. This is the only Porifera that is being represented in your book, जो आपकी बुक में दिया हुआ है, जो फ्रेश वाटर में रहता है। और फिर है you sponge, you sponge को हम बाथ स्पॉन्ज भी कहते हैं। तो ये आपका जो है साइकन हो गया, ये आपका बाथ स्पॉन्ज है, this is the bath sponge, okay, and ये जो लास्ट पे है this is the Spongilla. That's all we have for this class. I hope you enjoyed the class. I will be, uh, back with the, the next lecture about phylum Coelenterata and Ctenophora. Till then, thank you so much for watching. Do subscribe the channel and press bell notification ताकि आपको जो है नेक्स्ट वीडियो आने वाला है सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा के बारे में, उसके बारे में सबसे पहले पता चले। आपका कोई सवाल है do let me know in the comment section. Thank you so much.